नमस्ते friends and welcome to another session of Quick Fix Pro. आशा करता हूँ आप सभी लोग अपने घरों पर स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से आपका शुक्रिया। आज हम बात करने वाले हैं बड़े ज़रूरी इशू के बारे में। हमारे को ये जानकारी ज़रूर होनी चाहिए कि कौन से ऐसे फ्यूज़ हैं हमारी गाड़ी में जिनके बारे में हमारे को हमेशा नॉलेज रहनी चाहिए, जिनके बिना हमारी गाड़ी चल नहीं सकती। मान लो कि रास्ते में आप कहीं अटक जाते हो तो सबसे पहले आपको सबसे ज़रूरी फ्यूज़ कौन से चेक करने हैं, फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग, कौन से ऐसे फ्यूज़ हैं जो आपको स्पेयर रखने हैं अपने पास में हमेशा। स्पेयर मीन्स टू से कि हमेशा एक दो फ्यूज़ वो फालतू रखने हैं, अपने पास ज़रूर रखने हैं। तो उन फ्यूज़ेस के बारे में आपको बताने वाला हूँ मैं, वो कौन से कौन से होते हैं, मेरी गाड़ी में उनकी लोकेशन कहाँ पे है मैं आपको वो भी बता दूंगा। आपके ऑनर्स मैनुअल में उन फ्यूजेस के बारे में लिखा रहता है, स्पेशली जो अंदर के फ्यूज़ हैं। बाहर के तो मैंने आपको समझा दिए थे, अंदर वाला जो फ्यूज़ बॉक्स है आप अपना ऑनर मैनुअल उठा के देखेंगे, उसमें सारे फ्यूज़ की लोकेशन और उनका डिस्क्रिप्शन दिया होगा। उनका काम क्या होता है मैं आपको समझा दूंगा, वो क्यों ज़रूरी है वो भी आपको समझा दूंगा। जब भी आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है तो सबसे पहले हमारा ध्यान जो जाता है वो जाता है फ्यूज़ बॉक्स पे कि मेरा कहीं कोई फ्यूज़ तो नहीं ख़राब हो गया होगा। अब इतने सारे फ्यूज़ हैं यहाँ पे, ठीक है, देख रहे हैं चार रो हैं, चारों की चारों रो में से कौन सा फ्यूज़ देखना है कौन सा नहीं देखना है हमें पता ही नहीं होता। इंजन वाले फ्यूज़ बॉक्स में जाते हैं, वहाँ की तो लोकेशन ही पता नहीं है, मतलब उसके तो फ्यूज़ का कोई लेना देना ही नहीं है। तो वो पिन पॉइंट कैसे ढूंढना है कि इस फ्यूल मतलब इस फ्यूज़ की दिक्कत हो सकती है, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सर किसी भी गाड़ी में, चाहे वो कोई सी भी गाड़ी हो, मैं सबसे पहले आपको बता दूं, गाड़ी को चलने के लिए तीन चीज़ें बहुत ज़रूरी होती है। एक होता है फ्यूल, तेल, पेट्रोल या डीजल हो, पेट्रोल हो, कुछ भी हो, वो बहुत ज़रूरी होता है। दूसरी होती है एयर, पेट्रोल के साथ में एयर मिक्स होगी या डीजल के साथ में एयर मिक्स होगी, उसके बाद में ही आपकी गाड़ी आगे जो है उसको चाहिए तीसरे नंबर पे स्पार्क, मतलब एयर, फ्यूल एंड फायर। तो ये तीन चीज़ें मिलके आपकी गाड़ी को चलाती हैं। तेल होगा, उसके साथ में हवा मिक्स होगी, एयर के साथ में मिक्स होके उसके बाद में वहाँ पे वो बर्न होगी, बर्न होने के बाद में आपके पिस्टन मूव करना शुरू करेंगे। बट उसके साथ में अभी जो मॉडर्न कार्स हैं वहाँ पे और चीज़ें साथ में जुड़ जाती हैं। वो क्या जुड़ती हैं? स्पार्क आपका जब लगेगा जब आपका ईसीयू ऑन होगा, मतलब आपका जो गाड़ी का कंप्यूटर है वो ऑन होगा, तब आपकी गाड़ी में स्पार्क आएगा। तो अब चौथी चीज़ यहाँ पे जुड़ गई ईसीयू, और ईसीयू को एक्टिवेट करने के लिए जो पांचवी चीज़ जो मॉडर्न कार्स में जुड़ जाती है वो होती है इमोबिलाइजर, ठीक है। तो इमोबिलाइजर जरूरी हो गया। और छठवीं चीज़, सिक्स्थ चीज़ जो होती है आपको इंजन के घुमाने के लिए, वो होती है आपकी स्टार्टर मोटर। तो छह चीज़ें आपकी गाड़ी में बहुत ही ज़्यादा कंपलसरी हैं। और सातवीं चीज़ जो आ जाती है वो आती है बैटरी, क्योंकि बैटरी होगी तभी ये सारी चीज़ें चल पाएंगी। तो सात चीज़ें यहाँ पे मैंने आपको टोटल गिना दी। ये सात चीज़ें आपकी गाड़ी में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। बाकी पार्ट्स भी इंपॉर्टेंट हैं, पर इन सात के बिना तो चल ही नहीं सकती। ये एक चीज़ हो गई आपकी गाड़ी में।
अब ये सात चीजों में से एक चीज हम हटा देते हैं, वो है बैटरी, क्योंकि बैटरी आप डायरेक्ट चेक कर सकते हो और बैटरी का जो फ्यूज रहता है वो मैं बता देता हूँ। Let us suppose अगर बैटरी की वोल्टेज सही है तो गाड़ी में साठ नंबर का फ्यूज रहता है आपके अंदर इंजन वाले फ्यूज बॉक्स में, तो वहाँ पे जाके उसको चेक करना है आपको। तो कई बार अगर मान लो वो उड़ गया है तब आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। बट अंदर वाले फ्यूज बॉक्स के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे क्या कोई इंपॉर्टेंट फ्यूज होते हैं या नहीं होते हैं? जी हाँ, हंड्रेड परसेंट होते हैं। नॉर्मली होता क्या है ना, हमारे दिमाग में ये रहता है कि अगर इंजन से रिलेटेड कोई फ्यूज है तो वो इंजन बॉक्स में ही होगा और अंदर में जो फ्यूज बॉक्स रहेगा उसमें खाली एसेसरीज के फ्यूज रहेंगे, पर ऐसा नहीं होता है सर। अंदर में भी आपके बहुत इंपॉर्टेंट फ्यूज रहते हैं। तो उनकी लोकेशन मैं आपको बताता चलूंगा और साथ में बताता चलूंगा कि उनसे क्या दिक्कत होगी, आपको क्या परेशानी चेक करनी है। तो सबसे पहले जो ये नीचे में आपको तीस नंबर का फ्यूज दिख रहा है, थर्टी एम्पियर का, ये है आपके स्टार्टर मोटर का, ठीक है। जो आपकी स्टार्टर मोटर है उसका ये फ्यूज है तीस नंबर का। अब आपको मैं साथ में बाद में बताऊंगा भी कि आपको क्या स्पेयर फ्यूज रखना है, क्या नहीं रखना है, किसके बिना आपका काम चल जाएगा वो भी बताता रहूंगा साथ, मतलब बाद में। तो पहले तो जान लेते हैं कि कौन से कौन से फ्यूज जरूरी हैं। तो ये तीस नंबर का फ्यूज है आपकी स्टार्टर मोटर का, इसके बिना आपकी गाड़ी में सेल्फ नहीं लगेगी, आपकी सेल्फ काम करना बंद कर देगी। तो सबसे जरूरी फ्यूज तो हो गया आपका ये तीस नंबर वाला, राइट। उसके बाद में एकदम कोने में आएंगे, ये पांच एम्पियर का फ्यूज देख रहे हैं आप, ये पांच एम्पियर का आपका फ्यूज है आपके फ्यूल पंप की रिले, जो भी जितनी भी रिले मेन मेन आपकी रिले होती है ना, फ्यूल पंप की रिले हो गई, स्टार्टर मोटर की रिले हो गई, प्लस आपका जो ईसीयू है, मतलब ईसीयू की भी जो रिले एक्टिवेट होगी वो यहीं से होगी। तो कभी भी अगर आपको लगता है कि मेरी ईसीयू की रिले खराब है, उससे पहले मैं ये पांच नंबर का फ्यूज पक्का चेक करना है। चाहे आपको ईसीयू की रिले पे डाउट आए, चाहे आपको स्टार्टर मोटर की रिले पे डाउट आए, चाहे आपको फ्यूल पंप की रिले पे डाउट आए, तो पहले अंदर आके गाड़ी के डैशबोर्ड के नीचे यहाँ पे पांच एम्पियर का फ्यूज पक्का चेक करना है। तो अभी दो फ्यूज हो गए, एक तीस नंबर का स्टार्टर मोटर का और ये रिले का होगा, तीनों रिले का, फ्यूल पंप की रिले हो गई, आपकी स्टार्टर की रिले हो गई और ईसीयू की रिले होगी, राइट। अभी उसके बाद में बात करते हैं इस वाले फ्यूज की जो एक्सट्रीम राइट साइड में लग रखा है पांच एम्पियर का। तो बहुत सारे लोगों को डाउट था और उन्होंने कमेंट बॉक्स में पूछ भी रखा था कि सर मेरी गाड़ी में इमोबिलाइजर लगा है कि नहीं लगा है, मुझे कैसे पता करना है। तो सर सबसे पहले तो आपको देखना है ये पांच एम्पियर का फ्यूज आपकी गाड़ी में है कि नहीं है। आपके ओनर मैनुअल में जाके आपको चेक करना है। अगर आपको फिर भी नहीं पता लगता है तो आपको ये वाला फ्यूज निकालना है। निकालने के बाद में आपको जो इमोबिलाइजर वाली वीडियो थी उसमें मैंने आपको दिखाया था कि आपका फ्यूल पंप कैसे साउंड करता है जब आपका इमोबिलाइजर डीएक्टिवेट होता है। तब आपको ये वाला फ्यूज निकाल के अपनी चाबी लगा के देखना है कि आपका फ्यूल पंप कितनी देर के लिए एक्टिवेट हो रहा है। अगर वो आधे सेकंड के लिए एक्टिवेट होता है तब आपकी गाड़ी में इमोबिलाइजर पक्का है, ये फ्यूज निकालने के बाद में। तो ये पांच नंबर का फ्यूज है आपके इमोबिलाइजर का। That is suppose बाकी सब कुछ सही है, अगर ये पांच नंबर का फ्यूज आपका उड़ गया है मतलब आपका इमोबिलाइजर काम करना बंद कर देगा और उसकी वजह से आपका फ्यूल पंप एक्टिवेट ही नहीं होगा, तब भी आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। तो तीन फ्यूज हो गए, तीस, पांच और ये वाला पांच नंबर, राइट।
उसके बाद में बारी आती है, ये आपका पंद्रह नंबर का फ्यूज लग रखा है यहाँ पे, पंद्रह एम्पियर का, ठीक है? तो ये पंद्रह नंबर का एम्पियर है आपके क्लस्टर का। तो क्लस्टर में आपका जितना भी यूसीएच लग रहा है, मैं आपको बताऊँगा ये क्या चीज़ होती है यूसीएच वगैरह, सारा एक्सप्लेन करके बताऊँगा। तो <clears throat> ये आपके क्लस्टर को डीएक्टिवेट कर देगा। आप, मैं मीटर की बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे जो आपका पूरा क्लस्टर मीटर है उसमें लाइट आएगी, ये वाला फ्यूज निकाल दोगे तो उसमें हैंड ब्रेक वगैरह की लाइट आएगी, आपका मीटर रीडिंग भी दिखाएगा, बट आपकी चेक इंजन लाइट नहीं आएगी इसको निकालने के बाद में। और दूसरा जो आप सोच रहे हैं कि क्लस्टर मीटर में जो फ्यूज मैं बता रहा हूं आपको, जो फ्यूज आप सोच रहे हैं ना क्लस्टर मीटर का, वो है साढ़े सात नंबर का। इसको निकाल देंगे तो कोई भी लाइट नहीं आएगी क्लस्टर मीटर पे, पर ये पंद्रह नंबर का निकालेंगे तो क्लस्टर मीटर पे आपका ओडो वाली लाइट दिखाएगा, ओडोमीटर वाली, हैंड ब्रेक की लाइट दिखाएगा, बट ईसीयू मतलब चेक इंजन लाइट नहीं आएगी ये निकालने के बाद में, मतलब आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। तो ये वाला फ्यूज भी आपके लिए बहुत जरूरी हो गया। अभी नए मॉडल की जो गाड़ियां आएंगी वहां पे ये नम, यहाँ पे दस नंबर का एक फ्यूज लग रखा होगा, वो दस नंबर का फ्यूज आपका फ्यूल पंप का है, तो वो भी आपके लिए बहुत जरूरी है। अब बात करते हैं इस क्लस्ट, इस पूरे में आपको कौन सा फ्यूज एक्स्ट्रा रखने की जरूरत पड़ेगी, मतलब किसके, कौन सा स्पेयर फ्यूज आपको रखने की जरूरत पड़ेगी। तो सर मैं बता दूं, अगर आप इमरजेंसी में हैं, कहीं पे भी अगर आप फंस गए हैं, तब आपको कोई भी स्पेयर फ्यूज रखने की जरूरत ही नहीं है। उसका मैं जुगाड़ बता देता हूं। ये देखो, ये तीस नंबर का फ्यूज आपकी स्टार्टर मोटर का, मान लो ये उड़ जाता है, तो यहाँ पे एक और तीस नंबर का फ्यूज दे रखा है, ये आपकी पावर विंडो का है। पावर विंडो के बिना आप काम चला सकते हो, इसको निकालो, यहां लगा दो, काम खत्म, राइट। अब ये पांच नंबर का फ्यूज है आपका रिले का, सारा तीनों रिले का। ये वाला अगर आपका मान लो चल जाता है, अगर खराब हो जाता है, तो आप क्या करो, तो ये वाला जो तीन लग रखे हैं ना आपके, ठीक है, इसमें से एक एयर बैग का है और एक ट्रांसपोंडर रिंग का है, इसको तो आप नहीं निकाल सकते, ये वाला आप निकाल सकते हो। ये आपका जो है ना, ये पावर स्टीयरिंग का है, ठीक है, पावर स्टीयरिंग के बिना आपका काम चल जाएगा, पर गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, तब आपका काम बिल्कुल नहीं चलेगा, राइट। और मान लो अगर ये वाला चला जाता है पंद्रह नंबर का, तो ये वाला आपका एम्पलीफायर का फ्यूज है, इसको निकाल के यहाँ पे लगा दो, मतलब आप रिप्लेसमेंट कर सकते हो। दस नंबर का फ्यूज भी आपको मेन फ्यूज बॉक्स में मिल जाएगा इंजन वाले में, वहां पे दस नंबर का हॉर्न का लग रखा है, हॉर्न वाला निकाल के लगा दो। पंद्रह नंबर का फ्यूज भी आपका जो है ना, ये वाला जो फ्यूज है, पंद्रह नंबर का फ्यूज भी आपका फॉग लैंप का आगे है, फॉग लैंप वाला निकाल के यहाँ पे लगा दो। मतलब आपको ये सारा जरूरी नहीं है कि अगर आप नहीं रखोगे तब भी आपका काम आप चला सकते हो इधर उधर से जुगाड़ करके, बट आपको ये रखने चाहिए तीस नंबर का फ्यूज, एक पांच नंबर का और एक पंद्रह नंबर का। पर सबसे जरूरी जो मैं बता दूं ना सर, जो साढ़े सात नंबर का फ्यूज है, सेवन पॉइंट फाइव नंबर का फ्यूज आपकी गाड़ी में बिल्कुल अलग है। ये आप ये देखेंगे ना, ये साढ़े सात नंबर के बहुत अलग हैं, ये मार्केट में मिलना बिल्कुल मुश्किल हो जाते हैं साढ़े सात नंबर वाले। ये आप खरीद खरीद लेंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा, ठीक है। इतना हो गया।
तो कहने का मेरा सरलात लास्ट में सिर्फ़ इतना है, ये तीस नंबर का फ्यूज़, ये वाला लास्ट रो में पाँच नंबर का, इस तरफ़ में पाँच नंबर का, ये वाला पंद्रह नंबर का और किसी किसी गाड़ी में यहाँ पे दस नंबर का फ्यूज़। ये आपकी गाड़ी में बहुत ज़रूरी है, इनके बिना आपकी गाड़ी नहीं चलेगी मतलब स्टार्ट ही नहीं होगी। तो अगर मान लो कभी स्टार्ट नहीं होती है, तब भी आप इन फ्यूज़ को चेक करके डायग्नोज कर सकते हो। ये है आपके डैशबोर्ड के नीचे के फ्यूज़, राइट? और बाकी इंजन वाले तो मैंने आपको ऑलरेडी समझा ही रखे हैं। तो आशा करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।